आपके अपने ही चैनल EXCELLENCE LEARNERS में आप सभी का स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से मैं रेगुलरली अपडेट देता रहा हूं आपके सिलेबस और आपके चैप्टर के बारे में। आज हम लोग करेंगे Merchant of Venice, जो विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखित एक फेमस कॉमेडी है। आज उसका act 2 scence8 करने वाले हैं हम लोग। यहाँ पर एक बहुत छोटा सा सीन है और इसके दो ही कैरेक्टर हैं इस सीन में, सैलेनियो एंड सेलरिनो। We know, इन दोनों को अच्छे ढंग से हम जानते हैं। They are very close friend and they are common friend of Bassanio and Antonio as well. तो इस सीन में इनके, इनके जो कन्वर्सेशन है, इसके द्वारा शेक्सपियर ने एक प्रकार से हिंट्स देने का प्रयास किया है कि आने वाला जो सीन है उसमें एंटोनियो के लिए अच्छा नहीं होने वाला है। Means the coming future is not good for Antonio. And at the same time इन दोनों के जो, जो बीच जो कन्वर्सेशन है, जो डायलॉग इन दोनों को दिया गया है, इससे यह भी पता लगता है कि एंटोनियो बेसानियो को कितना चाहता है, राइट। तो इस त-, इस तमाम बातों का हम लोग यहाँ पर डिस्कवरी करेंगे अभी। साथ ही साथ यह सीन उस सीन के बाद है, या लास्ट जो मैंने वीडियो देखा आपके लिए लोड किया था, उसमें आपने देखा था कि जेसिका इलोप करती है, वह भागती है अपने लवर लोरेंजो के साथ। तो उसके बाद जो Shylock जो, अ, क्राई कर रहा है, वह जो पागलों की तरह इधर उधर दौड़ रहा है, चिल्ला रहा है, इसके बारे में भी, में भी पूरी की पूरी, अ, घटना का हमारे सामने में एक दृश्य आएगा। So it is really an interesting scene of this act, right. तो इसकी व्याख्या मैं शुरू करूं इसके पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, those who has not subscribe my channel till now, I request them <clears throat> please go ahead and subscribe my channel, and that time please do not forget to hit on this bell icon, because जब कभी मैं यहाँ से कुछ अपलोड करूँगा, कुछ भी अपडेट करूँगा, तो सबसे पहले वह जानकारी आप तक पहुँचे। And those my students and viewers have subscribed my channel, I request them please share it and write in the comment box if do you want anything else, right? <clears throat> Students, इसका एक्सप्लेनेशन शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक प्रीवियस इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि after finishing this act, I have already finished act 1, and after finishing this act 2 as well, इसके जितने भी प्रोबेबल क्वेश्चन हैं जो आते हैं आपके एग्ज़ाम में, मैं उसका भी, अ, आंसर बनाकर सेंड करने वाला हूँ। मैं, अ, अपलोड कर दूंगा अपने इस चैनल में। So keep watching my channel, keep, uh, commenting in this given comment box, write your comment, right? So now without losing a moment, let's start the explanation of the day, right? Okay, scene starts with Salarino, right? Salarino आज सीन का स्टार्ट करने वाला है और वो क्या कर रहा है? Oh, why man, I saw Bassanio under sail, with him Gratiano gone along. क्योंकि इस सीन में क्या है कि जो ही खबर मिलती है Shylock को कि जेसिका नहीं है घर में, वह भाग गई है, तो उसे लगता है कहीं जेसिका बेसिनियो के साथ तो नहीं गई, क्योंकि तभी, तभी बेसिनियो को भी वेलबर्न जाना था, उसका शिप सेल कर चुका है, इसलिए वह आरोप लगाता है कि बेसिनियो के, के शिप के साथ भाग गई है जेसिका। इसलिए सैलरिनो बात कर रहा है सेलेनियो से कि I saw Bassanio under sail, मैंने तो देखा बेसिनियो को जाते हुए, with him Gratiano gone alone, और उसके साथ केवल ग्रेशिनो गया है। And in the ship I am sure Lorenzo is not, और मुझे पता है, I am sure, मुझे पक्का विश्वास है कि उसके शिप में लोरेंजो नहीं था। लोरेंजो कौन है, याद है आप लोगों को? Yes, the lover of Jessica, जिसके साथ जेसिका ने इलोप किया है। आगे, <clears throat> Salarino, the villain Jew, with outcries raised the Duke, who went with him to search Bassanio's ship. कहता है लेकिन क्या बात है, यह जो विलन है ना ज्यू, ये तो इतना इसने हा-, हो हल्ला मचाया कि इसने जाकर जगा दिया ड्यूक को। ड्यूक एक पोस्ट हुआ करता था वेनिस में, जहाँ पर जाकर हम अपना कंप्लेन लॉस करते थे। If we have any complain then people are suppose to lodge to him. Complain जाके उनके पास लॉस करता था and he he use to take care of all the materials. आप देख सकते हैं कि अर-, या रात्रि की किस समय है, the time is not of the day, it is, it is, uh, night time. लेकिन जब क्राई करता है, चिल्लाता है, जस्टिस का मांग करता है, अ, ज्यू Shylock, तो उसके साथ चला जाता है कौन? ड्यूक। तो यह घटना बताती है कि वेनिस में के का जो, अ, जो वहाँ का जो अथॉरिटी है, वहाँ के जो ऑफिसर, ऑफिसर्स हैं कितने केयर हैं, केयरफुल हैं मीन अपने सिटीजन के लिए। ओके, तो ड्यूक भी उसके साथ कहता है कि जिसने इतना हल्ला मचाया कि ड्यूक भी उसके साथ चला गया था खोज करने के लिए बेसेनियो का ship. Salary, Salarino, he came too late. The ship was under shell, but there the Duke was given to understand that in a gondola were seen together Lorenzo and his amorous Jessica. तो सैलरिनो बता रहा है कि लेकिन वे लोग तो लेट पहुंचे ना, क्योंकि शिप तो, तो निकल चुका था। लेकिन आने के बाद एक बात का तो पता उन्हें लगा कि लोरेंजो अपनी लवर प्यारी जेसिका के साथ किसमें है, गोंडोला में है। So gondola is a type of small boat और शिप, जो भी कह सकते हैं आप। सो ये <clears throat> स्मॉल शिप है, उसमें वो चला गया है। Besides Antonio certified the Duke, and we know Antonio is a very respectable figure of Venice. उसके हर एक बात का महत्व है, इसलिए एंटोनियो ने सर्टिफाई कर दिया है। He has given insurance that there were not, they were not with Bassanio in the ship, कि बेसेनियो के साथ वे शिप में नहीं था, इसकी गवाह एंटोनियो ने दे डाली है। Really Antonio is a respectable figure of Bassanio, so definitely his word matters. Salanio, I never heard a passion so confused, so strange, outrageous and so variable. यह बात कर रहा है अब Shylock के बारे में। कहता है इस तरह का तो मैंने पैशन किसी का देखा ही नहीं था। कैसा passion? Passion with full of confusion, confusion के साथ साथ ही साथ वो वेरिएबल है, मतलब उसका पैशन, उसकी जो मांग है, उसकी जो व्यग्रता है, किसी एक चीज पर टिकी हुई नहीं है। हाँ, as the dog Jew did utter in the series. फिर यहाँ पर Shylock के लिए डॉग शब्द का यूज किया गया है। Students and my viewers, you know, in that particular drama Shakespeare has depicted well the differences, the rift, the conflict between Jews and Christian. And though being a Christian, Shakespeare has favored Christian, and various time in that particular drama we see he has given a, a, an inferior figure of Jew. इसलिए ये दोनों जो क्रिश्चियन जो बात कर रहे हैं, सैलेनियो एंड सैलरिनो, इसने क्या कहा, As dogs you utter in the street, इस तरह से कुत्ते की तरह वो चिल्ला रहा था रोड पर। क्या चिल्ला रहा था? My daughter, my ducats, my daughter fled with Christian, oh my Christian ducats, justice, the law, my ducats and my daughter. So every time, each and every moment, this Jew is changing its, his goal post. कभी वह रोता है पैसे के लिए, कभी रोता है बेटी के लिए, कभी रोता है इसलिए कि बेटी क्रिश्चियन के साथ भाग गई। So his passion is not fixed, it is very variable. ठीक है, इसका पैशन फिक्स्ड क्यों नहीं है, अगर कोई पूछे, अगर आए एग्जाम में, तो हम इसको आसानी से लिख सकते हैं कि at the same time he is crying for different subjects, different matters, such as for daughter, for money, for Christian, right? So he is a very confused person. His passion is confused and variable, right? Now, a shield bag, two shield bag of ducats, of double ducats, stolen from my daughter, and jewels, two stones, two rich and precious stone. वह बेचारा चिल्ला रहा है। इस डायलॉग से यह भी पता लगता है हमें कि Shylock को पैसा कितना प्यारा था। वह कह रहा है कि वह केवल बेटी ही नहीं भागी है मेरी, साथ ही साथ पैसे, jewellery and gold coins, ducats means gold coins, so everything has gone, चला गया मेरा पैसा, चली गई मेरी बेटी, और वो भी क्रिश्चियन के साथ। और लिखा है यहाँ पर डबल डुकेट्स, मतलब बहुत सारा पैसा, right? Salarino, why all the boys in Venice follow him, crying his, crying his stones, his daughter and ducats. कहता है देखो ना कितना बढ़िया सीन है, पूरे वेनिस के जो बच्चे हैं उसके पीछे दौड़ रहे हैं। किसके पीछे? वो जू के पीछे जो रो रहा है, मेरे पैसे, मेरी बेटी, मेरे पैसे, मेरे बेटी। और यह एक नेचुरल सा सीन होता है, देखा गया है जब कोई भी अननेचुरल इंसिडेंट होता है आपके आसपास तो बच्चे काफ़ी इंटरेस्टेड हो जाते हैं उसमें, वे दौड़ पड़ते हैं उसके पीछे। और ऐसा ही Shylock के साथ यहाँ पर भी हो रहा है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या होता है। Salanio, let's good Antonio's look, he keep his day or he shall pay for that. क्योंकि Shylock बड़ा ही गुस्से में है, राइट, और गुस्सा का कारण क्रिश्चियन है, और वह भी क्रिश्चियन जो बेसेनियो का फ्रेंड है, बेसेनियो फ्रेंड एंटोनियो का है, और एंटोनियो ने कर्ज ले रखा है, सॉरी बेसेनियो ने कर्ज ले रखा है बट, अ, एंटोनियो के बॉन्ड के ऊपर, राइट। तो इसलिए यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर से एक हिंट्स दिया है शेक्सपियर ने अपने व्यूअर्स को, अपने रीडर्स को, ताकि वे अगले सीन के लिए थोड़ा सा उन्हें प्रिपरेशन मिल जाए, वो इन्हें, उन्हें वे समझ जाए कि अगले सीन में क्या होने वाला है। यह कह रहा है कि रे, अब तो एंटोनियो को और संभल के रहना होगा। यदि समय पर पेमेंट नहीं किया तब तो बहुत ही बुरा होगा उसके साथ, because यह बदला लेने वाला जीव है और अभी तो उसके साथ बुरा भी हुआ है, right. So let's good Antonio look to keep his day और ही शैल पे फॉर दिस। अगर पैसा नहीं दे पाया तो पे फॉर दिस मतलब इसका मूल्य चुकाना पड़ेगा, means there will be something bad for him. It is an indication, right? <clears throat> Okay. Saler-, Salerio, Mary well remembered. I reasoned with a Frenchman yesterday who told me in a narrow sea that part the French of English were miscarried a vessel of our country richly fraught. I thought upon Antonio when he told me and wished in silence that it were not his. My God. यहाँ दूसरा इंडिकेशन यह दिखाई पड़ रहा है कि in the coming day, in the coming scene, definitely the situation for Antonio will be very bad, bad towards, right? क्या कर रहा है? Mary, Mary means mother of Christ. एक तो जैसे हम लोग भगवान का नाम लेते हैं तो मैरी कह रहा है भगवान वेल रिमेम्बर, अच्छा याद कराया तुमने। जो एंटोनियो के नाम, अ, शैलेनियो ने बोला कि सेलरिनो ने कहता है आपने तुमने बहुत अच्छा याद कराया। I reason with a Frenchman yesterday, कल मैंने एक फ्रेंच के साथ, फ्रांसीसियन के साथ बात किया, राइट, बात हो रही थी मेरी। Who told me, जिसने मुझे बताया, in the narrow sea that part the French and England. वो एक पतली सी जो समुद्र है, जो मतलब एक चैनल की बात कर रहा है, जिसे English चैनल के नाम से हम लोग जानते हैं, वो English चैनल जो इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करता है, उसने बताया vessel of our country richly fraught, अपने देश का एक जहाज जो काफ़ी माल था उसमें, काफ़ी सामान था, richly fraught, right, there miscarried, वह डूब गया। I thought upon Antonio when he told me, ज्यों ही उसने यह बात मेरे को बताई कि अचानक मेरे दिमाग में एंटोनियो का नाम आया। And wished in silence there it there not his, और लेकिन तभी मैंने शांत होकर भगवान से प्रार्थना की, भगवान ऐसा ना हो, काश वह एंटोनियो वाला जहाज ना हो, राइट। यह इंडिकेट कर रहा है कि ये लोग कितने एंटोनियो के अच्छे फ्रेंड हैं। एक थोड़ी सी भी संभावना है जिसमें एंटोनियो की का नाम हो सकता है, इन लोगों को विचलित कर रहा है और ये कह रहे हैं ऐसा ना हो, राइट। ओके, Salanio, you, you were best to tell Antonio what you hear, yet don't suddenly, for it may grieve him. कहता रे तब तो तुम you are the suitable person, you are the authentic one who can tell this entire incident, whatever you have talked with, you have reasoned with the French. तुमने जो कुछ फ्रेंच से बात किया है इसे तुम एंटोनियो को बता सकते हो, बताना चाहिए, लेकिन देखो अभी नहीं, धीरे धीरे, नॉट सडनली, तुरंत नहीं, but in may it may grieve him. अगर तुम बता दोगे तुरंत तो उसे दुख होगा, और यह नेचुरल भी है। जो कुछ अनहोनी होता है, generally we people never disclose any unnatural thing to anyone that is related the, the incident directly. बड़ा घुमा फिरा के बड़े आसानी से और धीरे धीरे उस बात को रखते हैं, नहीं तो सामने वाले को ज़्यादा दुख पहुंच सकता है, वह शौक उससे लग सकता है। इसलिए यह कह रहा है ऐसे नहीं, धीरे धीरे कहेंगे, ठीक है, ठीक। Salarino, a kinder gentleman treads not the earth. ये दोनों अब बात कर रहे हैं एंटोनियो के लिए और कह रहे हैं कि एंटोनियो की तरह दयालु ट्रेडमैन, बिजनेसमैन मैंने नहीं देखा है इस धरती पर। I saw Bassanio and Antonio part. मैंने बेसेनियो और एंटोनियो को दूर जाते हुए देखा है। कहाँ? जब बेसेनियो जा रहा है बेलमंट और उस समय एंटोनियो उसे सी ऑफ करने के लिए गया था, उसी घटना का यहाँ पर चर्चा कर रहा है। कहता है saw Bassanio and Antonio part. Bassanio told him he would make some speed of his return. वाह, क्या लाइन लिखते हैं शेक्सपियर। क्या कहा कि बेसेनियो ने वादा किया था कि वह जल्दी से वापस आएगा। Some him, him, him return. He answered, don't do so. लेकिन एंटोनियो ने कहा ऐसा ना करो, बिल्कुल ना करो ऐसा। And, uh, but stay the very ripening of the time, बल्कि वहां पर रहो। सॉरी, एक लाइन में मिस कर रहा हूं। Don't slumber, slumber not business for my sake. अपना काम मेरे लिए बिल्कुल बर्बाद ना करो, राइट। उसने क्या कहा? डोंट स्लम्बर। बहुत सुंदर सा लाइन यहाँ पर शेक्सपियर ने लिखा है। वह कहते हैं एंटोनियो के माध्यम से कि do not सो, ऐसा मत करो। Slumber not business for my sake, मेरे लिए अपना बिजनेस बर्बाद मत करना, अपना काम बर्बाद मत करना Bassanio. But stay the very ripening of time, वहाँ तब तक रहो जब तक कि बेहतरीन समय ना आ जाए। हर एक काम समय पर ही अच्छा लगता है। We should be, be careful and in patience. यहाँ पेशेंस का एक पाठ पढ़ा रहा है एक अच्छे मित्र होने के नाते। कितना अच्छा मित्र है उसका, he is really a very ideal friend. So क्या कह रहा है कि, uh, let in, uh, Time. And for Jew's bond which he hath of me, और ज्यू का जो बॉन्ड है वो मेरे लिए है। Don't worry about that. Let is not enter in your mind of love. तुम्हारे लव वाले इस माइंड में इस घटना को, इस मैटर को इंटर भी नहीं करना चाहिए। बी मैरी, खुश रहो, and employ your chiefest thought to courtship and such fair osnat of love. और अपना जो, जो भी तुम्हारे अंदर का जो बेहतरीन आइडिया है, जो बेहतरीन माइंड है, तुम्हारा जो बेहतरीन सबसे जो अच्छा क्वालिटी है, उसका यूज किसमें करो? अपने प्यार को प्रदर्शित करने में। येट ऑस्नेट ऑफ लव, प्यार को प्रदर्शित करने में। As shall conveniently become you there, and even there his eyes being big with tears. और जहाँ तक जैसा कन्वीनियंटली तुमको लगे, सुविधा अनुसार तुम वहाँ रहना। और सैलेनियो कह रहा है, ऐसा कहते कहते एंटोनियो की आँखें भर आई। और क्या सुंदर यहाँ पर शेक्सपियर लिखते हैं, his eye being big with tears, उसकी आँखें बड़ी हो गई आंसुओं से। टर्निंग his face, आंख, उसने अपना चेहरा घुमा लिया। He put his hand behind him, अपना चेहरे के पीछे हाथ रख लिया। And with affection bonded sensible, wonderful affection था उसके पास उस समय। He wrung Bassanio's hand and they so they parted. बड़ी तेज जोर से उसने बेसेनियो का हाथ पकड़ा था टाइटली, और फिर दोनों अलग हो गए, दोनों दूर चले गए। This incident and this dialogue is enough to prove that the passion of love, the passion of friendship between Antonio and Bassanio, right? Salarino, I think he only loves the world for him. हम जानते हैं कि Antonio has no one in family. Antonio को फैमिली में कोई नहीं है, he is bachelor, he is not married, right? वह बेसेनियो से बड़ा भी है एज में, लेकिन यह कह रहा है I think he only loves the world for him. यह सैलेनियो बोल रहा है एंटोनियो के बारे में, मुझे तो लगता है कि संसार में एंटोनियो है ही केवल बेसेनियो के लिए। आई प्रे दी, मैं उसके लिए प्रार्थना करता हूँ। Let's go and find him out, चलो खोजे वह कहाँ है। And quicken his embarrass heaviness, और उसका जो हैवीनेस है, जो उसका दुख है, जो उसकी जो आदत है थोड़ा सा ग्रेव मूड में रहने का, उसे ठीक करें। विथ सम डिलाइट और अदर्स, कुछ अच्छी अच्छी बातों से, कुछ डिलाइट बातों से। चलो चलते हैं। और दोनों चल पड़ते हैं एंटोनियो को ढूँढने के लिए। और यहाँ तक आते आते अपना act 2 का scence 8 खत्म हो जाता है। My dear students and my dear viewers, I hope I have made the entire scene visible for all of you, right? हर एक सीन का मैं बेहतर ढंग से आप लोगों के सामने एक्सप्लेन कर पाया, ऐसा मुझे विश्वास है। So now it is your turn. I again request you, go ahead and subscribe me, and at the same time please hit on the bell icon, right?
So it's all about the day today. मिलते हैं अगले दिन इसी चैनल पर नए एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए बाय।